फ्रेंड्स, मैं हूँ Dr. Uma Shree. मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ऐसी कुछ खास बातें जो सुहागन औरतों को भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। आज इसी पर प्रकाश डालने जा रही हूँ। जो बहनें सुहागिन हैं उनको सबसे पहले तो अपने जो पति के पति उनको कितना प्रेम करता है, कितना स्नेह करता है, इसकी चर्चा उन औरतों से कभी नहीं करनी चाहिए जो उनसे जेलस हैं, जो ईर्ष्या भाव रखती हैं। और वैसे भी ज़्यादा बढ़ चढ़कर या किसी भी प्रकार से ज़्यादा इसकी पब्लिसिटी नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से टोक लगती है और नज़र लगती है, क्योंकि आपका जो स्नेह है, प्यार है, वो वैसे ही लोगों को दिख जाता है। आप अपने मुंह से उसको अभिव्यक्त ना करें, अपने शब्दों के माध्यम से उसे लोगों को ना बताएं। इससे नज़र बाधा और टोक लगती है और कई बार अच्छे अच्छे घर बिखर जाते हैं, कई बार अच्छे अच्छे लोगों के बीच में झगड़े होने चालू हो जाते हैं और उन्हें समझ में भी नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, अब तक तो स्नेह भाव था, फिर क्या ऐसी बात हो गई कि एक दूसरे की शक्ल देखना पसंद नहीं हो रही है या लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। तो ये बहुत ही बुरी नज़र लगती है। ये प्रैक्टिकली मैंने बहुत से लोगों की लाइफ में देखा है। इसके अलावा एक और ख़ास बात, सुहागन औरतों को कभी भी कोने में नहीं बैठना चाहिए। किसी के भी आप घर जाते हैं तो जहाँ कोना होता है उसमें कभी भी नहीं बैठना चाहिए, थोड़ी स्पेस छोड़कर बैठना चाहिए। कहते हैं पुराने बुजुर्ग ऐसा कहते हैं कि ऐसा करने से सौभाग्य को नज़र लगती है और कई तरह की विघ्न बाधाएं लाइफ में आ जाती हैं। इसके अलावा आपका जो बिंदी का पैकेट होता है जो आप पर्सनल यूज़ में लेते हैं, उसको आप कभी भी किसी अन्य व्यक्ति, अन्य जो महिला है उसको शेयर करने के लिए नहीं दीजिए। आप उसको कोई और पत्ता दे सकते हैं, लेकिन जो पत्ता आप स्वयं यूज़ कर रहे हैं वो बिंदी कभी भी आपको किसी को नहीं देनी चाहिए। इसके अलावा जो कहीं से भी सुख, सुख सौभाग्य का जो साधन होता है, जिसको बोलते हैं सुहाग के प्रतीक के रूप में यदि कोई गिफ्ट इत्यादि आता है तो उसको मान सम्मान पूर्वक आपको ग्रहण करना चाहिए, उसका कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। ये नहीं कि उसको आप किसी को भी दे दें। इसके अलावा जो आप बैंगल वगैरह होते हैं वो आपको किसी शुभ मुहूर्त में खरीदने चाहिए, हमेशा वृद्धि योग में खरीदें उसको आप। वृद्धि योग जब भी आता है तब आप उसको खरीद सकते हैं। इसके अलावा अमावस्या तिथि हुई या कोई ऐसी कोई तिथि हुई जो कि बहुत शुभ नहीं मानी जाती है, उस तिथि के दिन भी आपको बैंगल्स और बिंदी और सौभाग्य का सामान नहीं खरीदना चाहिए। वैसे तो शुक्रवार का दिन अच्छा रहता है, श्रृंगार संबंधी जो सामग्री होती है उसकी शॉपिंग आप फ्राइडे के दिन खरीदिए, लेकिन साढ़े दस से बारह राहु काल होता है शुक्रवार को, तो उस टाइम को भी आपको अवॉइड करना चाहिए। तो इस तरह से आपको अपने सुख सौभाग्य वाली जो बातें हैं उनका आपको खास ध्यान रखना चाहिए और कुछ खास मुहूर्त में ही आपको इनसे संबंधित कार्य करने चाहिए। आज का वीडियो समाप्त करती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।